26 जुलाई से भारतीय CRICKET में शुरू हो रहा है एक नया अध्याय, जहां पर पहले ही एक पूर्व WORLD CHAMPION यानी गौतम गंभीर भारतीय CRICKET टीम के नए हेड कोच नियुक्त किए जा चुके हैं। लेकिन अब एक और नया WORLD CHAMPION टीम इंडिया के कोचिंग सिस्टम में जुड़ने जा रहा है। कौन है वो नया नाम और कब से हो सकती है उसकी ENTRY, बताएंगे इस वीडियो में, तो अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Sports Yaari और मैं हूं आपके साथ आकाश पांडे। कुछ दिनों पहले भारतीय CRICKET टीम में राहुल द्रविड़ के जाने के बाद गौतम गंभीर जो नाम चर्चा के गलियारे में बना हुआ था उस पर एक मोहर लग गई और गौतम गंभीर टीम इंडिया के नए हेड कोच नियुक्त किए जा चुके हैं, जिनके, जिनका कार्यकाल अब आगामी श्रीलंका सीरीज के साथ शुरू हो जाएगी। 26 जुलाई से भारतीय CRICKET टीम का श्रीलंका दौरा शुरू होगा, जहां पर 3 T20 और 3 ओडीआई मैचेस खेले जाएंगे। वहां पर गौतम गंभीर का कार्यकाल शुरू होगा जो कि 2027 तक चलेगा। लेकिन गौतम गंभीर के अलावा वो कौन से ऐसे नाम हैं जो भारतीय CRICKET के कोचिंग सेटअप में जुड़ने जा रहे हैं, इस पर अभी भी एक बहुत बड़ा सवाल बना हुआ है। फिलहाल अगर आप पुराने कोचिंग सेटअप में देखें तो राहुल द्रविड़ के साथ जितने नाम थे उनकी एक तरीके से छुट्टी हो गई है। ऐसे में नए नामों की ENTRY वहां पर होने वाली है। अभी इस पर पर्दा बना हुआ है कि हेड कोच के अलावा आपके जो और जितने भी कोचिंग सिस्टम में नाम है वो कौन-कौन से ऐसे नाम होंगे। तो सबसे पहले वो देख लेते हैं कि गौतम गंभीर ने किन-किन नामों को रिकमेंड किया था और किन नामों पर BCCI जो है वो अब विचार कर रही है नए कोचिंग सिस्टम में जोड़ने के लिए। तो अगर यहां पर देखें तो गौतम गंभीर जो है वो आपके लिए हेड कोच नियुक्त किए जा चुके हैं, इस पर एक तरीके से मोहर लग गई है। लेकिन इसके अलावा जो नाम था वो था असिस्टेंट कोच के लिए, जो कि अभिषेक नायर का नाम सामने आया था। गौतम गंभीर ने अभिषेक नायर का नाम वहां पे BCCI के सामने डाला था, जिसके नाम को लेकर बहुत ही ज्यादा चर्चा बना हुआ है और ऑलमोस्ट ये सर्टेन लग रहा है कि अभिषेक नायर जो है वो टीम इंडिया की कोचिंग सिस्टम में बहुत जल्द जुड़ सकते हैं, इस पर भी मोहर लग सकती है। इसके अलावा फील्डिंग कोच की बात करें तो जिस तरीके से भारतीय CRICKET टीम ने बीते 2-3 सालों में फील्डिंग का स्टैंडर्ड अप किया है, ऐसे में उसे ध्यान में रखते हुए शायद टी दिलीप जो है उनको BCCI वो आगे कंटिन्यू करने के लिए कहेगी। तो ऐसे में शायद ऐसा लगता है कि टी दिलीप जो है वो आपके लिए यहां पर इंडियन CRICKET टीम में फील्डिंग कोच के रूप में कार्यभार संभालते रहेंगे। लेकिन इसके बाद बड़ा सवाल ये आ जाता है, जो हम आपसे बात कर रहे थे कि गौतम गंभीर एक WORLD CHAMPION इंडियन टीम के साथ तो जुड़ चुका है, लेकिन वो दूसरा WORLD CHAMPION कौन है जो भारतीय CRICKET के कोचिंग सिस्टम में जुड़ सकता है। फिलहाल इस पर एक सस्पेंस बना हुआ है, लेकिन इस पर आधिकारिक मुहर लग सकती है, क्योंकि अगर सूत्रों के हवाले से बात की जाए तो बॉलिंग कोच के रूप में जहीर खान का नाम जो है वो सबसे आगे रेस में बना हुआ है। BCCI जो है वो जहीर खान के नाम को लेकर काफी ज्यादा श्योर शॉट है, लग रही है, उनसे बातचीत चल रही है वहां पर कि शायद बॉलिंग कोच के रूप में वहां पर जहीर खान जो 2011 वर्ल्ड कप विजेता टीम के सदस्य रहे थे, वहां पर भारत के लिए सबसे ज्यादा विकेट्स वहां पर उन्होंने निकाली थी और इंडियन CRICKET के एक बहुत बड़े सर्वेंट भी रहे हैं जहीर खान। तो ऐसे में जहीर खान का नाम जो है वो बॉलिंग कोच में सबसे आगे चल रहा है, वहां पर फ्रंट रनर के रूप में चल रहा है। हालांकि इसके अलावा लक्ष्मीपति, लक्ष्मीपति बालाजी का भी नाम वहां पर कहीं ना कहीं रेस में शामिल है। इसके अलावा गौतम गंभीर ने एक नाम और जो कि BCCI को सजेस्ट किया था, वो नाम था आर विनय कुमार का।
लेकिन अगर अंदर की खबर बताएं आपको तो आर विनय कुमार जो है वो BCCI ने कहीं ना कहीं उस नाम को दरकिनार कर दिया। अभी के लिए उस नाम पर BCCI ज्यादा विचार नहीं कर रही है। ऐसे में जो नाम जो सबसे आगे चल रहा है, जिसकी हम बात भी कर रहे हैं, वो नाम चल रहा है सबसे ज्यादा जहीर खान की, लक्ष्मीपति बालाजी की, अभिषेक नायर की और टी दिलीप शायद वहां पर कंटिन्यू करते हुए आपको नजर आ सकते हैं। इसके अलावा एक और नाम ऐसा है जिसको लेकर गौतम गंभीर ने BCCI के सामने एक नाम सुझाया है, वो नाम है केकेआर के ही उनके जो एक साथी कोचिंग स्टाफ में शामिल थे, वो नाम था रियान टेन डस्कॉटे का। अब रियान टेन डस्कॉटे जो थे वो केकेआर में एज अ फील्डिंग कोच काम करते थे, बट यहां इंडियन CRICKET TEAM में टी दिलीप जो है वो अभी से ही फील्डिंग कोच नियुक्त किए जा चुके हैं, पहले नियुक्त किए गए थे। हो सकता है कि आगे वो कंटिन्यू कर जाएं, तो अगर वो कंटिन्यू करते हैं तो शायद ये देखने वाली बात होगी कि यहां पर टी दिलीप जो है वो इंडियन टीम के लिए फील्डिंग कोच के रूप में आगे कार्यभार संभालेंगे। तो क्या रियान टेन डस्कॉटे का नाम भी कहीं ना कहीं BCCI उस पर मोहर लगाती है या नहीं लगाती है? हालांकि आपको बता दें कि भारतीय टीम का जो नया अध्याय है, जो एक नया एरा जो हम बात कर रहे हैं, गौतम गंभीर एरा, उसकी शुरुआत होने जा रही है 26 जुलाई से, जहां पर भारतीय CRICKET टीम श्रीलंका का दौरा करने वाली है। वहां पर तीन T20 मैचेस खेले जाएंगे, उसके अलावा तीन वनडे मुकाबले भी खेले जाएंगे। अभी भी कप्तान को लेकर सस्पेंस बरकरार है, क्योंकि जो खबर आ रही है उसमें यह बताया जा रहा है कि शायद वहां पर आपके लिए ओडीआई में ओडीआई में रोहित और VIRAT फिलहाल रेस्ट करेंगे। ऐसे में HARDIK PANDYA या फिर केएल राहुल जो है वहां पर नए कप्तान के रूप में वहां पे आपको दिखाई दे सकते हैं और T20 में HARDIK PANDYA जो है वो आपके लिए कमान संभाल सकते हैं। तो आने वाले टाइम में गौतम गंभीर एरा में क्या कुछ बदलाव देखने को मिलेगा? क्या वाकई गौतम गंभीर के अंडर, जो गौतम गंभीर जिस माइंडसेट के इंसान है, जिस माइंडसेट के वो कोच हैं, जो हमेशा रिजल्ट ओरिएंटेड पर्सन रहे हैं, क्या आपको लगता है कि गौतम गंभीर के आने से और ये जो एक नया कोचिंग सिस्टम बन रहा है जिसमें नए नए नाम हमें देखने को मिल सकते हैं, WORLD CHAMPION नाम इसमें हमें देखने को मिल सकते हैं, तो क्या ये नाम मिलकर इंडियन CRICKET TEAM की तस्वीर यहां से बदल सकते हैं? तो जो भारतीय CRICKET TEAM यहां से बात करते थे कि ICC टूर्नामेंट्स में ज्यादातर टाइटल हासिल नहीं कर पाती है, जीत नहीं पाती है, तो आपको क्या लगता है क्या वो सिलसिला T20 WORLD CUP से जो शुरू हुआ है वो आगे भी बरकरार रहेगा? क्या गौतम गंभीर के under team India WTC, Champions Trophy और आने वाले T20 WORLD CUP में झंडे गाड़ पाएगी? आपको क्या लगता है गौतम गंभीर के अंडर भारत कितने ICC टाइटल और जीत सकती है और कितने टूर्नामेंट्स भारत यहां से और जीतने में कामयाब हो पाएगा? दीजिएगा हमें अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में। और ये वीडियो और इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा और अभी तक आपने Sports Yaari को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लीजिएगा। अभी के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।